तो मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल undefeatedfantasycricket में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस मैच के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। ये जो यूनाइटेड स्टेट ऑफ एमिरेट्स के बीच में ये मैच खेला जाना है और भूटान वुमेन के जो बीच में मैच खेला जाना है, ठीक है, ये दोनों के आपस में, तो उसके बारे में सॉरी डिस्कस करेंगे। पूरे वीडियो को डिटेल से देखते चलना ताकि मैं आपको अच्छे से समझा सकूँगा कि इस ये मैं तो पहले मैं बात करता हूँ इस इस मैच में इन्वेस्टमेंट के बारे में, ठीक है। आप इस मैच में ठीक ठाक इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, मुझे तो अच्छा मैच लग रहा है, ठीक है। वैसा क्यों लग रहा है मैं आपको आगे वीडियो में बताता चलूँगा, तो वीडियो को पूरे अच्छे तरीके से देखते चलना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, समझाना चाह रहा हूँ, और आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आपको इन्वेस्टमेंट किस लेवल का करना है। चलो, मैं इस वीडियो में क्या-क्या कवर करने वाला हूँ वो पहले बता देता हूँ। टीम न्यूज़ दूंगा, अगर मैं अभी वीडियो स्क्वाड मतलब अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ, अगर दोनों टीमों ने स्क्वाड अनाउंस किया रहेगा तो वो मैं बता दूंगा। प्लेइंग इलेवन रहने वाला है, इलेवन प्लेयर का स्क्वाड विथ बैटिंग ऑर्डर के साथ। टीम कंपेरिजन देने वाला हूँ कि दोनों टीमों में स्ट्रॉन्ग टीम कौन सी है, वीक टीम कौन सी है, best performing bowler and batsman discuss करने वाले हैं, best captain vice captain discuss करने वाले हैं, और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे dream11 की टीम, जहां पर हम लोग तीन से चार प्लेयर ऐसे होंगे ना जिनके बारे में हम लोग डिटेल से डिस्क्राइब करेंगे कि कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है कैप्टन वाइस कैप्टन, और कौन से प्लेयर को ग्रैंड लीग में रोटेट करके चलना है। वो जब dream11 का टीम क्रिएट करेंगे तो वहाँ पर मैं आपको समझाता चलूँगा। अपकमिंग वीडियो हमारी कौन कौन से आ रही है और कौन कौन से लीग हम लोग फॉलो कर रहे हैं अपने telegram पे, वो मैं आपको बताता चलता हूँ। प्लंकेट शील्ड है, चार दिन का टेस्ट होता है, न्यूजीलैंड में चल रहा है। कायदे आज़म ट्रॉफी चल रहा है जो कि पाकिस्तान में चल रहा है, ये भी चार दिन का टेस्ट है। उसके बाद W B B L, Halliburton Johnston shield, Hong Kong O D Sheffield shield, ये भी चार दिन का टेस्ट है, ये ऑस्ट्रेलिया में चल रहा है। अबू धाबी टी टेन, ये हम लोग फॉलो कर रहे हैं। बहुत सारे लीग अभी फॉलो कर रहे हैं, इनके अलावा भी आप जा करके हमारे telegram चैनल पर चेक कर सकते हो। कैसे आपको चेक करना है, telegram का चैनल वगैरह सारा कुछ देखो अपने देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपने पूरे में वीडियो देखा, सारा कुछ समझ लिया, बट फाइनल टीम में आपको telegram पे ही देने वाला हूँ। सबसे बड़ा गलती आप यहीं पे मिस्टेक करते हो, ठीक है। आपने वीडियो देख लिया, इसमें टीम भी समझ लिया और वो टीम से जा करके आप खेल जाते हो। उस टीम से नहीं खेलना है जो मैं अभी वीडियो में देने वाला हूँ। मैं कुछ ना कुछ चेंज करूँगा ही करूँगा अपने जब telegram पे दूंगा, क्योंकि देखो भाई स्क्वाड अनाउंस होता है, प्लेइंग इलेवन आता है, कोई जो जो टीम बैटिंग कर रही है वो बॉलिंग करेगी, जो बॉलिंग है वो बैटिंग करेगी, तो कुछ तो मैं चेंज करूँगा। टॉस पे बहुत सारे चीज़ डिपेंड करते हैं। अब इस मैच के बारे में डिस्कस करते हैं। देखो मैं पहले आपको बताना भूल गया कि telegram पे जुड़ने के लिए आपको क्या करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप जहाँ से वीडियो देख रहे हो ना अभी, इसके नीचे चले जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ब्लू कलर का लिंक मिलेगा, उस पर डायरेक्टली क्लिक करके हमारे telegram चैनल पे आ जाओगे। या फिर आ, आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने telegram का लिंक डाल रखा है, आप जैसे चाहो वैसे ज्वाइन हो सकते हो।
इस मैच के बारे में डिस्कस करेंगे। ICC women's T twenty world cup Asia qualifier चल रहा है, बहुत बड़ा नाम है, ठीक है। मैच भी अच्छा चले तो अच्छा हो जाएगा। किस ग्राउंड पे खेला जाना है तो आईसीसी एकेडमी ग्राउंड टू दुबई में ही खेला जाना है। डेट और समय के बारे में बात करेंगे तो 25 नवंबर को ये आ, मतलब 25 नवंबर से ये मैच चले जाना है। तीन बजे आपको दोपहर से मैच आपको होता हुआ नज़र आएगा। तो इसके बारे में देखते चलना, आपको अढ़ाई बजे का अलार्म सेट कर लेना है। मैं तीन बजे अढ़ाई बजे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा अपने telegram चैनल पे। इसलिए बोल रहा हूँ कि telegram पे जाकर के जुड़ जाओ अगर अभी भी नहीं जुड़े हो तो। pitch Report के बारे में बात करेंगे तो यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली रहने वाला है। क्लाउड्स तो कोई बारिश की संभावना है नहीं, पूरा मैच आपको कंप्लीट होता हुआ नजर आएगा। pitch Report में यहाँ थोड़ा सा ध्यान दे करके चलना, बैटिंग फ्रेंडली है इसलिए हम लोग जब dream11 का टीम क्रिएट करेंगे तो बैट्समैन को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट करके चलेंगे। एवरेज इन स्कोर अभी तक मुझे कुछ पता चला नहीं है। और हाँ, बात रही जहाँ टीम न्यूज़ के लिए, तो इंजरी अवेलेबिलिटी न्यूज़ मुझे अभी तक कुछ मिला नहीं है, तो जैसे ही मुझे कुछ अपडेट मिलता है मैं telegram पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अब बात करते हैं यहाँ से टीम स्ट्रेंथ के बारे में कि कौन सी टीम विन कर सकती है, किसके हाई परसेंटेज चांसेज है कि ये टीम विन करेगी या फिर ये टीम लॉस करेगी। तो UNITED ARAB EMIRATES WOMEN की जो टीम है उसके चालीस परसेंट चांसेस है विन करने के और भूटान वोमेन के सिक्सटी परसेंट चांसेस हैं विन करने के, ठीक है। ये दोनों ने अभी तक तो कोई मैचेज रिसेंटली खेले नहीं हैं, खेले भी हैं तो डिटेल मुझे मिला नहीं है। और हाँ, इन दोनों आपस में भी मैचेज अभी तक खेले नहीं हैं, तो ये भी मैंने आपको हेड टू हेड मैचेज भी नॉट फाउंड लिख कर रखा है। जैसे मुझे कुछ पता चलेगा मैं telegram पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अब इनके प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में डिस्कस करेंगे UNITED ARAB EMIRATES WOMEN और भूटान वोमेन के बीच में, ठीक है। पहले हम लोग UNITED ARAB EMIRATES WOMEN के बारे में डिस्कस करेंगे और उसके बाद फिर हम लोग आएंगे भूटान वोमेन पे। ये प्लेयर आने वाले हैं, शायद आपको यही प्लेयर खेलते हुए भी नज़र आने वाले हैं और ये बैटिंग ऑर्डर भी शायद यही रहने वाला है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग नीचे इनके प्लेयर के स्टैट्स के बारे में, जो कि इनका दो तीन मैच का जो स्टैट्स रहा है, परफॉर्मेंस रहा है, उस बेसिस में हम लोग ट्राई करके चलेंगे। देखो उससे पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है और अभी तक आपने लाइक नहीं किया ना यार, लाइक कर दो। लाइक से बहुत मुझे मोटिवेट मिलता है ताकि मैं आप लोग के लिए अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने का प्रयास करता हूँ और आप बस सपोर्ट करते रहो यार, ठीक है। चलो अब यहाँ से बात करते हैं कविसा सॉरी ईसा रोहित जो इनके फर्स्ट प्लेयर रहने वाले हैं। और सॉरी, और मैं एक चीज़ और बताना भूल गया आपको कि चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो फर्स्ट इंप्रेशन में आपको हमारी वीडियो मिल जाए, क्योंकि हर चौबीस घंटे के अंदर अंदर ना भाई समय किसी न किसी मैच का आपको वीडियो प्रोवाइड कराता हूँ। ईसा रोहित के बारे में बात करेंगे, इस टीम के जो ओपनिंग करते हुए बंदी नज़र आएगी, आ, तो फर्स्ट इनिंग का इनका जो स्क्वायर था बाईस रन प्लस दो विकेट और तैंतीस रन दूसरे मैच में। ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, बिल्कुल आप स्मॉल लीग में ट्राई करना है, प्लस ग्रैंड लीग में तो आपको ट्राई करना ही करना है। कविसा ईगोडागे के बारे में बात करेंगे तो अट्ठाईस रन जीरो विकेट, चार रन एक विकेट, बिल्कुल मिस मत करना इनको भी, इनको भी आपको स्मॉल लीग में प्लस ग्रैंड लीग दोनों में। थिरंदना सतीश पाँच रन छियालीस रन ठीक ठाक पिक हैं, आपको कभी भी परफॉर्मेंस करके बंदे दे सकती हैं, बिल्कुल मिस मत करना, आपके लिए अच्छी चॉइसेस रहने वाली है।
चमानी सेनेविरिता आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, तीन तीन ओवर का चार चार ओवर का बॉलिंग डालते हुए नजर आएगी बंदी और कभी भी विकेट निकालते हुए आपको नजर आ सकती है, बिल्कुल मिस मत करना आप इनको। छाया मुगल इस टीम के कैप्टन है, बीस रन दो विकेट, चौबीस रन जीरो विकेट। ऊपर के जो चार पांच बैट्समैन है ना, इनको मिस मत करना, इनको भी आपको स्मॉल लीग में ट्राई करके चलना है। नीचे से बात करेंगे प्रियांजलि जैन, कुछ खास इनका स्टैट्स नहीं है, ग्रैंड लीग में रोटेट करना है। देखो यहाँ पर स्टैट्स मैंने लिख रखा है। नताशा चिड़ियात, इनका भी कुछ खास मुझे लगा नहीं है, ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना। महिका गौड़ है, इनका भी मुझे कुछ खास स्टैट्स लगा नहीं है, तो आप इनको भी ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वैष्णवी महेश है, एवरेज परफॉर्मेंस है, दो रन प्लस एक विकेट, दो ओवर का बॉलिंग करते हुए नजर आएगी बंदी, तो ट्राई करना चाहते हो तो बिल्कुल कर सकते हो, ये आपके ऊपर रिस्क रहने वाला है। सुआ वेंकट रमन के बारे में बात करेंगे, इनका भी एवरेज स्टैट्स है, ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। जे पीटर, खुशी शर्मा, इनका कोई का प्लेयर का खास स्टैट्स है नहीं, ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब हम लोग भूटान वुमेन के बारे में बात करते हैं। इस टीम के कैप्टन यसले चोडेन और यहाँ से Sonam Palden wicket keeper section से आपको रहने वाली है। ये बैटिंग ऑर्डर भी आपको यही देखने को मिलेगा मेरे हिसाब से। अब बात करते हैं इनके जो प्लेयर के स्टैट्स हैं वगैरह सारा, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। सोनम पाल्डन है, विकेट कीपर सेक्शन से ग्यारह ग्यारह रन का ओपनिंग करते हुए नजर आएगी, प्लस विकेट कीपिंग की पॉइंट देगी, बिल्कुल मिस मत करना। स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में रोटेट करना। नगावंग चोडेन है, तेरह रन छः रन, कुछ खास इनका स्टैट्स है नहीं, ग्रैंड लीग में ही रोटेट करके चलना ज़्यादा बेटर रहेंगे आपके लिए। डिचन वेंगमो सबसे इंपॉर्टेंट पिक, सत्रह रन दो विकेट दो रन, ठीक ठाक परफॉर्मेंस, बिल्कुल मिस मत करना इनको। उसके बाद बात करेंगे कहाँ स्मॉल लीग में जरूर रोटेट करना है। यसले चोडेन कैप्टन इस टीम की, नौ रन ग्यारह रन का पारी खेली, बट बंदे का कुछ खास मुझे स्टैट्स लगा नहीं है, तो मैं बोलूँगा कि आप ग्रैंड लीग में ही ज़्यादा रोटेट करके चलना ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। ट्रेसिंग जैंगो के बारे में बात करेंगे, छः रन जीरो विकेट, चौंतीस रन जीरो विकेट, एक विकेट, एवरेज परफॉर्मेंस है, बट ट्राई करना चाहते हो बिल्कुल कर सकते हो, ये आपके ऊपर रिस्क रहने वाला है गाइज। उसके बाद पेमा सेल्डॉन है, इनका भी एवरेज स्टैट्स है, एक रन अठारह रन, ठीक ठाक पिक बनेंगे, बट ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना। सोनम चोडेन, इनका कुछ खास स्टैट्स है नहीं। उसके बाद कर्मा समतीन इंपॉर्टेंट पिक, चार चार ओवर का दो, दो ओवर यहाँ पर, चार ओवर यहाँ पर और दो विकेट बंदी नजर नजर आई है, तो बिल्कुल भी मिस मत करना, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ट्राई बिल्कुल करना है आपको। अंजू गुरंग तीन तीन ओवर का बॉलिंग करते हुए नजर आई है, बट विकेट इसे नहीं मिला है, तो मैं बोलूँगा कि आप ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना, स्मॉल लीग के लिए कुछ खास पिक है नहीं। उसके बाद तासी चक्की है, इनको तो रोटेट करके चलना ही चलना है आपको स्मॉल लीग में, इंपॉर्टेंट प्लेयर है आपके लिए। उसके बाद के डेमा, उसके बाद यसी मांगो, कुछ खास पिक है नहीं, सारे प्लेयर को ग्रैंड लीग में रोटेट करना। मैंने आपको डिटेल से बता दिया कौन से प्लेयर को आपको स्मॉल लीग में करना है, किसे ग्रैंड लीग में करना है। आई होप आप समझ भी गए होंगे कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। फाइनल टीम वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मैं telegram पे ही देने वाला हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी मैंने टॉप पे फर्स्ट कमेंट में डाल रखा है, वहाँ से भी आप जाकर के ज्वाइन हो सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि मेरे ये हार्डवर्क की सबसे अगर आपको अच्छी लग रही है तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मैं सिर्फ आपके लिए देखो एक बज के ग्यारह मिनट हो रहे हैं, रात के एक बजे मैं शूट कर रहा हूँ आपके लिए, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, ठीक है। तो बस थोड़ा सपोर्ट करो यार, और आपके बिना मैं कुछ नहीं। सबसे बड़ा बात मैं ये बताना चाहता हूँ, so please keep supporting our Telegram channel, our YouTube channel, सब जगह जाकर सपोर्ट कर दो यार। और हाँ, अभी आपको कहीं जाना नहीं है, अभी हम लोग चलेंगे डिफरेंट टीम के ऊपर और वहाँ पे डिस्कस करेंगे किस प्लेयर को लेना है और किसे ड्रॉप करना है।
तो गाइस चलो अब हम लोग स्मॉल की टीम क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ से देखो सिंपल सी चॉइस आपके लिए सोना पलटन ही रहने वाली है, बाकी तीनों को ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना कोई भी खेलता है तो यहाँ से सिंपल सी चॉइस सोना पलटन के साथ मैं ज़्यादा जाना प्रीफर करूँगा। बैटिंग सेक्शन पे आते हैं, इकोडेस, टी सतीश और सनी विराट तीन प्लेयर ही आपको बैटिंग सेक्शन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, बाकी नीचे से कोई और खास पिक रहने वाला है नहीं। बाकी सारे प्लेयर को आप ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना आपके लिए ज़्यादा चॉइसेस बेटर रहने वाली है। ऑलराउंडर सेक्शन पे आते हैं तो सी मुगल, ईसा रोहित, डी वैंगो, टी जैंगो, ये चार प्लेयर मैं रोटेट करके सबसे पहले चलूँगा और ये चार प्लेयर ही आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाले हैं, बिल्कुल मिस मत करना ये चारों प्लेयर में से। बाकी यहाँ से खुशी शर्मा और वाई वेंगो खेलते भी हैं तो ग्रैंड लीग में ही रोटेट करके चलना है आप उनको, कुछ खास पिक बनेंगे नहीं। यहाँ से समतीन वेंकटरमन और यहाँ से टी चक्की, मैं ये तीन प्लेयर के साथ ज़्यादा जाना प्रेफर करूँगा। इनके अलावा अगर कोई भी बैट्समैन खेलता है ना गाइज, आप उनको captain vice captain grand league में ही रोटेट करके चलना है, बल्कि प्लेयर के रूप में भी ट्राई करना है तो ग्रैंड लीग में ही। बाकी ये सारे प्लेयर आपके स्मॉल लीग के लिए सबसे बेस्ट रहने वाले हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए चॉइसेस की बात करेंगे तो यहाँ से मैं सीधा सी मुगल को कैप्टन करूँगा जो कि डिफॉल्ट चॉइस रहने वाले हैं। इनके अलावा आप किसी को ट्राई मत करना। और वाइस कैप्टन मेरे ई रोहित रहने वाले हैं। तो ये हमारी फाइनल टीम रहने वाली है। देखो ये बिल्कुल भी हमारी ये अभी के लिए फाइनल टीम है। telegram पे आपको जुड़ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हो सकता है मैं चेंज करूँगा और बिल्कुल चेंज करूँगा क्योंकि टॉस पे बहुत सारी चीज़ डिपेंड करती है। तो कौ-, कौ-, कौन सी टीम बैटिंग कर रही है, कौन सी टीम बॉलिंग कर रही है, उस वजह से मैं फिर टीम चेंज करूँगा। तो चलो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नए मदर ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखिए दोस्तों। जय हिंद।